हेलो दोस्तों, नमस्कार। सन 1783 का समय जब भूविज्ञानी जॉन मिचेल ने अपने लेख में एक ऐसे पिंड की अवधारणा प्रस्तुत की जिसमें किसी भी रंग और वस्तु को अवशोषित करने की क्षमता थी। क्योंकि इस सिद्धांत को ज्यादा बल तब मिला जब 1776 में गणितज्ञ पियरे साइमन लाप्लास ने अपनी किताब एक्सपोजिशन do system do मोंडे में जॉन मिचेल के सिद्धांत का समर्थन किया था। लेकिन इस समर्थन के बाद अब हमारे पास अनेक सवाल मौजूद थे। हमारे पास ये सवाल मौजूद थे कि क्या हमारे ब्रह्मांड या अंतरिक्ष में कोई ऐसा भी पिंड है जो किसी भी वस्तु या किसी भी रंग को पूरी तरह से अवशोषित कर ले। अब इन सवालों का जो जवाब था यह जानने की जरूरत थी। तो हाँ दोस्तों, आज हम लोग इसी खगोलीय घटना के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे जो कि एक ऐसा पिंड है जो कि किसी भी रंग और किसी भी वस्तु को अवशोषित कर सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि आखिर यह कृष्ण छिद्र है क्या। पहला क्वेश्चन यही है कि कृष्ण छिद्र क्या है, what is black hole. तो पहले हम लोग जानते हैं कि कृष्ण छिद्र है क्या। दोस्तों, कृष्ण छिद्र एक उच्च गुरुत्वाकर्षण वाली खगोलीय पिंड है, खगोलीय वस्तु है जो किसी भी पिंड को अवशोषित कर सकता है। कोई भी वस्तु कृष्ण छिद्र में जा सकता है लेकिन कभी उससे वापस लौट के नहीं आ सकता है। यही है कि दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में कि कृष्ण छिद्र का अर्थ क्या है। तो फ्रेंड्स, कृष्ण का अर्थ होता है काला और छिद्र का अर्थ होता है होल, यानी जो काला छिद्र ब्रह्मांड अर्थात अंतरिक्ष में दिखाई देता है उसी का नाम वैज्ञानिकों ने कृष्ण छिद्र रख दिया। अब हमारे पास एक और सवाल है। यह सवाल उठता है कि आखिर यह कृष्ण छिद्र बनता कैसे है, क्योंकि ब्रह्मांड में यह होल अपने आप तो बनते नहीं है। आखिर यह कृष्ण छिद्र का निर्माण होता कैसे है, तो इसलिए हम लोग इसके बारे में अभी बात करेंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि हम लोग यह जानेंगे कि आखिर इसका रंग काला क्यों है। कृष्ण छिद्र का रंग, कृष्ण का मतलब काला होता है, तो कृष्ण छिद्र का रंग काला क्यों है? तो आपको बता दें कि देखिए, यह सभी रंगों को अवशोषित कर सकता है लेकिन परावर्तित नहीं करता है। तो चूंकि जब यह परावर्तित नहीं करता है तो आपको दूसरी कोई रंग दिखाई देगी ही नहीं, इसलिए इसका रंग हमेशा काला ही दिखाई देता है। अब बात करते हैं हम लोग कि कृष्ण छिद्र की उत्पत्ति कैसे हुई, आखिर अंतरिक्ष में यह पिंड बना कैसे, यह वस्तु बना कैसे। तो आइए चर्चा करते हैं कि कृष्ण छिद्र जो है उसका निर्माण किस तरह से हुआ। जब किसी बड़े तारे का पूरा ईंधन जल जाता है, अर्थात उसका एनर्जी समाप्त हो जाता है, तो विस्फोट होने के बाद क्या होता है कि जब यह विस्फोट करता है तो इसे हम लोग या वैज्ञानिक लोग सुपरनोवा का नाम देते हैं, सुपरनोवा कहा जाता है। विस्फोट के बाद जो पदार्थ बचता है वह धीरे धीरे सिमटना शुरू हो जाता है और एक घने पिंड का रूप ले लेता है, जिसे न्यूट्रॉन स्टार कहा जाता है। तो गुरुत्वाकर्षण का दबाव इतना उस पर बढ़ जाता है कि वह सिमटता चला जाता है, सिमटता चला जाता है और इस सिमटने के कारण वह इतना घना हो जाता है कि वह एक काले छेद की तरह प्रतीत होने लगता है। इसी तरह black hole का निर्माण होता है। दोस्तों, कृष्ण छिद्र जो है हमारे ब्रह्मांड की एक आश्चर्यजनक घटना है, जिनके बारे में अनेक वैज्ञानिकों ने अलग अलग मत दिए हैं। इस घटना पर अनेक हॉलीवुड की फिल्में भी बनाई जा चुकी हैं जो कि देखने लायक है। आरंभ में अनेक वैज्ञानिक जो थे वह कृष्ण छिद्र की जो थ्योरी थी, जो उसकी जानकारी थी, उस पर बिलीव नहीं करते थे। लेकिन 1960 का दशक आते आते लगभग अधिकांश जो वैज्ञानिक थे उन्होंने इस पर विश्वास करना शुरू कर दिया और उन्हें भी यह पता हो गया कि कृष्ण छिद्र जैसा पिंड अंतरिक्ष में विद्यमान हो चुका है। अब बात करें यदि कृष्ण छिद्र के द्रव्यमान के बारे में, तो आपको बता दें कि हमारे अंतरिक्ष में जो सबसे बड़ा कृष्ण छिद्र है उसका द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से 43 गुना है। यानी आप सोच सकते हैं कि सूर्य जो है वह उतना विशाल होता है, उससे 43 गुना ज्यादा बड़ा हमारे अंतरिक्ष का सबसे बड़ा कृष्ण छिद्र है। यानी उसकी जो द्रव्यमान है वो बहुत ही होती है। black hole के शब्द की उत्पत्ति का श्रेय ये जानेंगे कि किसको जाता है। तो पहली बार black hole जो शब्द है, यानी कृष्ण छिद्र का जो अंग्रेजी नेम है, उसका पहली बार उपयोग भौतिक विज्ञानी जॉन व्हीलर ने किया है। उन्होंने अपने भाषण ब्रह्मांड में पहली बार black hole शब्द का, उन्होंने अपनी भाषण हमारा ब्रह्मांड में पहली बार black hole शब्द का उल्लेख किया था। तो जी हाँ दोस्तों, यह था आज का वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों को black hole अर्थात कृष्ण छिद्र के बारे में अनेक जानकारियां दी है। तो इसी तरह ज्ञानवर्धक जानकारियों के लिए मेरे साथ जुड़िए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए तथा कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए विचार और नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।